ये है एक budget wireless mic content creators के लिए। तो आप में से कितने लोग होंगे जो कंटेंट बनाते होंगे बट अच्छी ऑडियो क्वालिटी के लिए स्ट्रगल करते होंगे, फोन से रिकॉर्ड की ऑडियो को एडिट करके कुछ ना कुछ करके अच्छा बनाने की ट्राई करते होंगे। तो उसी स्ट्रगल को सॉल्व करने के लिए हमारे पास है grenaro की तरफ से J13, एक budget wireless microphone content creators के लिए। ये माइक आपको पड़ जाएगा फोर्टीन फिफ्टी रुपीज से लेके ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रुपीज के बीच में, आपकी यूज केस और नीड के हिसाब से। इसके बारे में मैं डिटेल में बताऊंगा एंड में। फिलहाल डब्बा खोलते हैं एंड देखते हैं कि माइक अंदर से कैसा है। बाय the way, हम इस माइक को काफी वीक से यूज कर रहे हैं तो इसकी अच्छी खासी टेस्टिंग हो चुकी है। तुम में से कुछ लोगों ने नोटिस भी कर लिया होगा कि लास्ट दो तीन वीडियो में हमने इस माइक को यूज करा है। अगर तुमने कर लिया है तो भाई तुम प्यारे वाले फैंस हो, और अगर तुमने नहीं करा है तो भाई सब्सक्राइब करो चैनल को, तुम भी बन जाओगे प्यारे वाले फैन। तो कुछ इस टाइप का छोटा सा बॉक्स मिल जाएगा। सेंटर में हमारी मेन डिवाइस बनी हुई है, ऊपर हमें ब्रांडिंग एंड मॉडल नेम मिल जाता है। Then box को खोलते हैं तो अंदर सबसे पहले एक वारंटी कार्ड निकल जाता है। Then इसके नीचे व्हाइट प्लास्टिक पैकेजिंग में हमें मिल जाती है हमारी केस, एंड केस के सेंटर में हमें grenaro की ब्रांडिंग मिल जाती है। एंड केस पूरी प्लास्टिक बिल्ड में मिल जाती है ब्लैक मैट फिनिश में, एंड प्लास्टिक की क्वालिटी अच्छी खासी डिसेंट मिलती है हमें। Then case के अंदर हमें हमारे दो माइक्स मिल जाते हैं एंड राइट साइड में ये रिसीवर मिल जाता है। फिर केस को साइड पे रखते हैं अभी के लिए। Then एक छोटे से बॉक्स में type A to type C cable मिल जाती है फॉर चार्जिंग, एंड एक टाइप सी टू लाइटनिंग वाला कन्वर्टर मिल जाता है एप्पल यूजर्स के लिए। एंड ये कन्वर्टर भी काफी अच्छी क्वालिटी का लग रहा है। Then last में हमें एक यूजर मैनुअल मिल जाती है बस। तो अब अपनी केस पे वापस आते हैं एंड हमारे पास डुओ वाला मॉडल है तो हमें दो माइक्स मिलते हैं। एंड यहाँ पे दोनों माइक्स पे एक प्लास्टिक की टेप टाइप की लगी मिल जाएगी ताकि डिलीवरी टाइम कुछ इशू ना हो जाए। तो इसे पील करना मत भूलना वरना ये केस से चार्ज नहीं होगा। तो हमारा माइक्रोफोन कुछ इस टाइप का मिल जाता है, ये भी पूरा प्लास्टिक बिल्ड में एंड इसकी प्लास्टिक क्वालिटी भी डिसेंट है एंड पूरा ये ब्लैक मैट फिनिश में मिलता है। सबसे पहले सेंटर में हमें मिल जाती है grenaro की ब्रांडिंग, उसके ऊपर हमें एक स्टेटस इंडिकेटर वाली लाइट मिल जाती है। Then ऊपर की साइड में हमें ऑडियो इनपुट मिल जाता है, राइट में एक पावर बटन मिल जाता है एंड लेफ्ट साइड में एक टाइप सी पोर्ट मिल जाता है जिससे आप डायरेक्टली इसे चार्ज कर सकते हो बिना केस में रखे भी। और नीचे की साइड पोगो पिन तो मिलती है केस से इसको चार्ज करने के लिए। एंड लास्टली पीछे की साइड एक ये क्लिप टाइप की मिल जाती है ताकि आप इसको इजीली अपने कॉलर पे लगा सको टी शर्ट के। तो अब जो माइक है ये हमारा, इसमें हमें सिर्फ वायरलेस मोड मिलता है एंड इसे यूज करना बहुत सिंपल है। ये बस kind of plug and play जैसा है, आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको जो बस आपका रिसीवर है उसको अपने फोन में लगाना है एंड then इसका पावर बटन आपको होल्ड करके इसको ऑन कर लेना है एंड ये ग्रीन हो जाएगा। एंड ग्रीन मतलब ये अपने रिसीवर से पेयर हो चुका है। तो बस अब आप इसे डायरेक्टली यूज करना स्टार्ट कर सकते हो फोन की कैमरा ऐप के थ्रू। तो कुछ लोगों के लिए काफी बढ़िया है, इस पे एक बटन दिया है, इसी से सब हो जाता है, कोई सॉफ्टवेयर सपोर्ट नहीं है, कुछ कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। तो कुछ लोगों को तो ये काफी पसंद आएगा, वहीं कुछ लोगों को कॉम्प्लिकेटेड पसंद होता है, सॉफ्टवेयर का सपोर्ट हो, ये सब हो, कस्टमाइज कर पाए। तो आप किस वाली कैटेगरी में आते हो मेरे को कमेंट करके बताओ नीचे। तो माइक है, सबसे जरूरी चीज क्या है? Audio quality. तो अब जो आवाज आप सुन रहे हो वो इस माइक का रॉ आउटपुट है बिना किसी एडिटिंग के। कुछ इस तरह का ऑडियो आउटपुट आपको मिल जाएगा इंडोर्स में, कुछ भी नहीं चल रहा है, फैन एसी सब बंद है।
एसी में चला देता बट मेरा काफ़ी लाउड वाला एसी विंडो एसी है तो उसमें बहुत ज़्यादा ही आवाज़ आती है तो वो अलग ही चीज़ हो गई। बाकी इसमें तीन लेवल्स की आपको नॉइस कैंसलेशन भी मिलती है। तो ये आप ऑन the go change कर सकते हो इसके बटन से। इसके बटन को आप एक बार प्रेस करोगे तो एक बार ग्रीन लाइट ब्लिंक होगी तो आपका ये फ़र्स्ट मोड है। Then एक और बार प्रेस करोगे तो लाइट दो बार ब्लिंक होगी तो ये आपका सेकंड वाला मोड है। ये जो मैं आपको ऑडियो क्वालिटी सुना रहा हूँ, ये सेकंड वाले नॉइस कैंसलेशन मोड पे है। Then आप अगर इसको एक और बार टैप कर दोगे तो ये थर्ड वाले नॉइस कैंसलेशन मोड पे चला जाएगा एंड इस पर कुछ इतनी नॉइस कैंसिल हो जाएगी। तो आप बताओ कैसा लग रहा है आपको कॉमेंट करके इंडोर्स में इसकी क्वालिटी कैसी लग रही है। लिफ्ट के अंदर भी इस टाइप का आउटपुट मिल जाएगा, पता नहीं क्यों दिखा रहा हूँ मैं बट अगर मान लो कभी लिफ्ट में आपको रिकॉर्ड करना पड़े तो इस तरह का मिल जाएगा। अच्छा खासा पंखा चल रहा है लिफ्ट का लाउड एंड नॉइस अच्छी खासी कैंसिल कर दे रहा है सेकंड वाले नॉइस कैंसिलेशन मोड पे। आप अगर थर्ड वाले पे कर लो तो पता नहीं और ज़्यादा कर देगा। फिर आउटडोर्स में कुछ इस टाइप का आउटपुट मिल जाएगा। अभी भी सेकेंड वाले नॉइस कैंसिलेशन मोड पे ही है एंड ज़्यादा कुछ नॉइस है नहीं वैसे, हवा चल रही है थोड़ी बहुत। बाकी एज सच तो शांति है, ज़्यादा कुछ गाड़ी वाड़ी नहीं है तो इस टाइप का आउटपुट आपको मिल जाएगा। एंड I think अच्छा खासा आउटपुट है, आपको कैसा लग रहा है आप कमेंट करके बताओ मेरे को। तो अभी मैं स्कूटी पे हूँ एंड स्कूटी पे कुछ इस टाइप का आउटपुट मिल रहा है। अब मैं नॉइस कैंसिलेशन थर्ड वाले पे रख दिया है एंड ज़्यादा तेज़ तो नहीं चला रहा हूँ, सोसाइटी में ही चला रहा हूँ अकेले ही। यहाँ पे सोसाइटी बल में खाली सा रास्ता है थोड़ा सा, देख सकते हो। तो मैं यहाँ पे स्कूटी चला रहा हूँ, धीरे चला रहा हूँ, ज़्यादा तेज़ नहीं चला रहा हूँ, थोड़ी हल्की तेज़ चला सकता हूँ। तो थर्ड वाले नॉइस कैंसिलेशन मोड पे है अब ये, तो कुछ इतनी नॉइस कैंसिल कर देगा आपकी। एंड इस टाइप का आउटपुट आपका आ जाएगा अगर आप ओपन में व्लॉगिंग करते हो, बाइक राइड वो व्लॉगिंग करते हो। तो कमेंट करके बताओ मेरे को कि इसकी क्वालिटी बाहर आपको कैसी लग रही है। तो ब्रांड ने मेंशन करी कि इसकी Range 20 मीटर्स तक है, जो कि अगर आप एक रूम में कंटेंट बनाते हो, पॉडकास्ट टाइप का हो गया, मेरे जैसा टेक कंटेंट हो गया, तो आपके लिए इनफ होनी चाहिए। तो ये कुछ 10 मीटर्स जितना डिस्टेंस होगा I guess. तो यहाँ से मेरी आवाज़ ठीक ठाक आ रही होगी, 20 मीटर्स बोला है तो 20 मीटर्स तो आनी चाहिए एटलीस्ट। एंड ये मैं पूरा एंड में आ चुका हूँ हॉलवे के रूम के अंदर, तो I guess 20 से 25 मीटर का डिस्टेंस होना चाहिए आराम से, 30 मीटर्स भी हो सकता है। एंड आवाज़ माइक से ही आ रही है, ये देख सकते हो आप। अगर ये इतनी Range से भी कैप्चर कर पा रहे हो ऑडियो तो अच्छा खासा आउटपुट है इसका, मतलब इतनी Range तो काफ़ी होती है। एंड 20 मीटर तो डेफिनेटली होगी ये Range, तो ब्रांड ने जो लिखा है वो सही है। एंड ये अच्छा खासा लंबा हॉलवे आप देख सकते हो, और इतनी Range मेरे हिसाब से तो सही रहेगी अगर आप इंडोर्स में बनाते हो, जैसे मैंने बोला था। बट अगर आप आउटडोर्स में कंटेंट बनाते हो तो भी आपके लिए ये Range I think सही रहनी चाहिए, क्योंकि इतनी दूर तो आप कम ही जाओगे कैमरा से। Then battery backup की बात करूं तो ब्रांड का कहना है कि आपको इससे एट आवर्स तक का बैकअप मिल जाएगा, एंड अगर केस को इंक्लूड कर दें तो सिक्सटी आवर्स तक का बैकअप मिल जाएगा, जो कि मेरे हिसाब से मोर देन इनफ है। एंड इसमें टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, जिससे कि आप इसे एक दो घंटे में फुल चार्ज कर सकते हो। एंड अगर मैं रियल लाइफ में बताऊं तो ये माइक आए हुए एक महीना हो चुका है। तो जब भी मैंने इसको फर्स्ट टाइम खोला था तब मैंने इसको चार्ज किया था, एंड उसके बाद मैंने चार वीडियो शूट कर ली है इंक्लूडिंग ये वाली जो अभी मैं कर रहा हूँ। एंड अभी तक मेरे को इसको वापस चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो Battery बैकअप के मामले में मुझे इससे कोई कंप्लेंट्स नहीं है। अच्छा खासा Battery बैकअप निकाल के दे रहा है ये। बाकी इसकी Battery तो खत्म नहीं होगी, लेकिन अगर आप इसे लॉन्ग टाइम के लिए यूज़ करोगे तो आपके फोन की Battery खत्म हो सकती है। तो उसके लिए जो इसका रिसीवर है, इसमें आपको एक टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, तो आप इसके थ्रू डायरेक्टली फोन को चार्ज कर पाओगे। इसका जो रिसीवर है, इसमें तो कोई Battery नहीं है अलग से, ये फोन की पावर से ही चलता है। तो इसके पोर्ट को यूज करके आप फोन को इजीली चार्ज कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। बाकी इसमें काफी वाइड Compatibility मिलती है, आप किसी भी डिवाइस पे इसे यूज कर सकते हो। फोन पे तो हम जैसे कर ही रहे हैं अभी नॉर्मली, बाकी आपको टैबलेट वैबलेट पे यूज करना हो, मीटिंग्स लेते हो आप, आपको अच्छी AUDIO QUALITY सामने भेजनी हो तो आप इसको आराम से अपने टैबलेट पे भी यूज कर सकते हो डायरेक्टली टाइप सी पोर्ट पे लगा के। Then अगर आपको इसे अपने लैपटॉप पे यूज करना है तो लैपटॉप में भी आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है आजकल ईजिली, आप उसको डायरेक्टली प्लग करो एंड आप इसे यूज कर सकते हो। आप गेम वेम खेलते हो, आपको गेम में अपनी ऑडियो अच्छी करनी हो, या फिर अगर आप स्ट्रीमर हो, आप स्ट्रीम करते हो, आपको स्ट्रीम पे अच्छी ऑडियो चाहिए हो, तो वो भी काम इससे इजीली हो जाएगा। तो अच्छी खासी आपको वाइड Compatibility मिल जाती है इस माइक से। तो बस यही था grenaro J thirteen wireless microphone का पूरा रिव्यू। एंड मुझे ये माइक मेरे फ्रेंड्स ने बर्थडे पे गिफ्ट किया था। एंड जैसा कि मैं स्टार्टिंग में कह रहा था कि ये माइक आपको फोर्टीन फिफ्टी रुपीज से स्टार्ट होके ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रुपीज तक का पड़ सकता है। तो फोर्टीन फिफ्टी में आपको इसका सोलो वाला वर्जन मिल जाएगा, इसमें एक माइक आएगा, एक रिसीवर आएगा। एंड स्टार्टिंग के लिए अच्छा है वो, मतलब आपको बजट क्रंच है एंड एक ही लाइक सोलो आपको रिकॉर्ड करना है तो उसके लिए सही है, आप उसके लिए जा सकते हो। एंड सोलो ट्रैक रिकॉर्ड करके आपको अपने वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर में आराम से स्टीरियो ट्रैक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फोर्टीन फिफ्टी रुपीज के हिसाब से तो काफी गुड टू गो होगा ये। एंड अगर आप ये वाला खरीदना चाहते हो, उसमें आपको डुओ माइक मिलता है, आईफोन वाला कन्वर्टर मिलता है, तो ये आपको twenty two hundred, twenty three hundred rupees के अराउंड पड़ जाएगा। एंड उसके हिसाब से मुझे ये वैल्यू फॉर मनी लगा, मतलब सिंपल सा है, यूज करने में इजी है, प्लग एंड प्ले है, फोन में लगाओ चालू हो जाओ सीधे, मतलब काफी कन्वीनियंट है। एंड I think इसकी वजह से AUDIO QUALITY इंप्रूव भी हो गई है। हो गई है क्या? कमेंट करके बताओ। तो ओवरऑल मुझे ये माइक बढ़िया लगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हो, बाय करना है तो बाय कर सकते हो। इसी के साथ वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो और दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो। बाकी कमेंट करके बताओ अगर आपको कोई और बजट वायरलेस माइक्स पता हो जो इससे अच्छे हो या फिर इस टाइप के हो, तो उनको भी रिव्यू करने की हम पूरी ट्राई करेंगे कभी ना कभी। एंड इसी तरह के और कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। कर सकते क्या हो यार, कर दो चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि हमें फटाफट से वन के सब्सक्राइबर पहुंचना है ताकि हम ज्यादा से ज्यादा कंटेंट ला सकें आप तक। एंड मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।